नमस्कार, आप सभी के मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस वीडियो में लीनियर इक्वेशंस इन टू वेरिएबल्स में देखने वाले हैं Solving Simultaneous Linear Equations, यानी जो साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशन होता है उसको हम सॉल्व कैसे करते हैं, और उस सॉल्व करने के प्रोसेस में सबसे पहला मेथड हम देखने वाले हैं इस वीडियो में Graphical Method. बाकी हम, अ, मेथड नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो सबसे पहले आते हैं हम Graphical Method के लिए। तो यहाँ बात किसका हो रहा है, तो साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस का बात हो रहा है। तो आपको हम बताए थे, आपको हम बताए थे कि linear equation in one variable का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है x plus b equal to zero होता है, where a b, uh, belongs to real number but a is not equal to zero. Linear equation in two variable का बताए थे a x plus b y plus c equal to zero, A B C real है, ए और बी का वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। ये भी बताए थे कि अगर कोई लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल में दिया हुआ तो उसका ग्राफ जो है या तो हॉरिजॉन्टल होता है या फिर वर्टिकल होता है। कब होता है, कैसे होता है, इसको हम प्रीवियस वीडियो में बता चुके हैं, ठीक है। इसके लिए आप विशेष, अ, देखना चाहते हैं तो आप linear equations in two variable के प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। इसके ग्राफ के बारे में हम बताए थे कि इसका ग्राफ जो होगा ऑब्लिक्यूली लाइन की तरह होगा। तो यहाँ हम बात करने वाले हैं साइमल्टेनियस लीनियर इक्वेशंस। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, सपोज कर लेते हैं, सपोज कर लेते हैं a system of simultaneous linear equations, a system of simultaneous linear equations. सबसे पहला तो a one x plus b one y plus c one equal to zero, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं। एंड दूसरा जो है a two x plus b two y plus c two equal to zero, इसको इक्वेशन सेकेंड मान लेते हैं। तो एक साथ ये दोनों जो है हम इस system of simultaneous linear equations ले लिए। अब क्या करते हैं, तो देखिए पहला जो इसमें linear equation in two variable दिख रहा है, इसका भी एक ग्राफ बनेगा। तो ग्राफ बनेगा तो एक स्ट्रेट लाइन आएगा, ठीक है। तो उस स्ट्रेट लाइन को हम एल वन से डिनोट कर रहे हैं, कैपिटल में एल वन से। फिर यहाँ पे दूसरा जो linear equation in two variable दिख रहा है, इसका भी ग्राफ बनाएंगे तो एक स्ट्रेट लाइन आएगा, इसको हम डिनोट कर रहे हैं किससे, तो एल टू से। तो देखिए जब भी किसी प्लेन पे अगर आपको कोई दो लाइन दे दिया जाता है, किसी भी प्लेन पे आ, आपको दो लाइन दे दिया जाता है, तो उस केस में आपके पास टोटल पॉसिबिलिटी जो होगा थ्री होगा। टोटल पॉसिबिलिटी कितना होगा, तो थ्री होगा। तो सबसे पहला पॉसिबिलिटी क्या होगा, यानी केस फर्स्ट में इसको हम लिखते हैं, केस फर्स्ट में लिखते हैं when L one and L two intersects intersects at a point. देखिए सबसे पहला पॉसिबिलिटी है कि L1 और L2 जो दोनों लाइन है ये दोनों एक दूसरे को क्या कर सकता है, तो इंटरसेक्ट कर सकता है। तो जब इंटरसेक्ट करेगा तो कैसा होगा, देखिए कैसा हो सकता है। ये आपका x हो गया, x डैश हो गया, y हो गया, y डैश हो गया, ये आपका ओरिजिन हो गया, ठीक है। मान लेते हैं कि यहाँ पे पहला जो आपका लाइन है उसका ही ग्राफ हो गया, यानी L1 का ग्राफ हो गया, और दूसरे का ग्राफ यहाँ पे ये मान लेते हैं L2 का हो गया, ठीक है। यानी पहला जो ये ग्राफ दिख रहा है किसका है, L1 का है, और ये जो दूसरा ग्राफ दिख रहा है किसका है, तो L2 का है। ये दोनों लाइन जो है एक दूसरे को यहाँ पे क्या किया, तो इंटरसेक्ट किया। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं कोई एक पॉइंट है P। अब देखिए कहीं भी इंटरसेक्ट करेगा, टू डायमेंशन में कहीं भी इंटरसेक्ट करेगा तो इसका कुछ ना कुछ एक्स कोऑर्डिनेट होगा और कुछ ना कुछ क्या होगा, तो वाई कोऑर्डिनेट होगा। यानी यहाँ से हम एक्स कोऑर्डिनेट को देख सकते हैं कितना है, और यहाँ से किसको देख सकते हैं, तो वाई कोऑर्डिनेट को देख सकते हैं। अगर आप ग्राफ पेपर पे बनाते हैं तो आसानी से दिख जाएगा। तो मान लेते हैं कि इसका एक्स कोऑर्डिनेट जो है अल्फा है और वाई कोऑर्डिनेट जो है क्या है, बीटा है। तो यहाँ पे जो दोनों लाइन है, इन दोनों लाइन के बीच का जो कॉमन पॉइंट है कौन है, P है, यानी कि इंटरसेक्टिंग पॉइंट कौन है, P है, और इसका कोऑर्डिनेट क्या है, तो अल्फा बीटा है। तो ये अल्फा बीटा जो है, ये अल्फा बीटा ये आपका जो linear equation in two variable जो फर्स्ट है और सेकंड, इन दोनों को क्या करेगा, तो सेटिस्फाई करेगा। यानी यही अल्फा बीटा जो है इस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का क्या हो जाएगा, तो सॉल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ देख रहे हैं कि दोनों लीनियर इक्वेशन एक ही जगह पे कट किया, एक ही पॉइंट पे कट किया, यानी कि कितना सॉल्यूशन मिला, तो एक सॉल्यूशन मिला। तो यहाँ हम क्या बोलेंगे कि केस फर्स्ट में कितना सॉल्यूशन हमको मिलेगा, तो एक सॉल्यूशन मिलेगा। तो एक सॉल्यूशन को ही हम क्या बोलते हैं, तो यूनिक सॉल्यूशन बोलते हैं। यानी जब L1 और L2 दोनों को किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करता है तो उस केस में कितना सॉल्यूशन मिलता है, तो यूनिक सॉल्यूशन मिलता है। यूनिक सॉल्यूशन का मतलब एक सॉल्यूशन मिलता है। फिर आपको हम बताए थे कंसिस्टेंट के बारे में एंड इनकंसिस्टेंट के बारे में। तो कंसिस्टेंट में बताए थे कि सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन के पास एटलीस्ट वन सॉल्यूशन होता है तो उसको हम कंसिस्टेंट बोलते हैं, ठीक है। और जब नो सॉल्यूशन होता है तो इनकंसिस्टेंट बोलते हैं। तो इसके पास तो एक सॉल्यूशन है, यानी क्या होगा, तो ये आपका कंसिस्टेंट होगा। यानी आपको ध्यान रखना है कि अगर कोई दो linear equation in two variable का ग्राफ एक दूसरे को किसी एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रहा है तो उस केस में सॉल्यूशन जो है यूनिक होगा और साथ साथ उसको हम कंसिस्टेंट भी बोल सकते हैं। अब देखिए केस फर्स्ट में तो आप देख लिए कि दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर सकता है। अब केस सेकंड में देखते हैं कि क्या हो सकता है। केस सेकंड, केस सेकंड में लिख रहे हैं कि when L one and L two are coincident. देखिए इसका मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ पे हम एक्स एक्सिस बना दिए और ये क्या बना दिए, तो वाई एक्सिस बना दिए। एक्स हो गया, एक्स डैश हो गया, वाई हो गया, वाई डैश हो गया, ये आपका ओरिजिन हो गया, ठीक है। तो पहला लीनियर इक्वेशन जो है मान लेते हैं उसका हम ग्राफ बनाए और ग्राफ जो उसका क्या आ गया, एक स्ट्रेट लाइन आ गया एल वन का, ठीक है। तो होता क्या है कि कभी-कभी क्या होता है कि दोनों लीनियर इक्वेशन का ग्राफ बनाते हैं और दोनों एक दूसरे को क्या करता है, ओवरलैप कर जाता है। ओवरलैप करने का मतलब जैसे पहला लीनियर इक्वेशन का ही ग्राफ हो गया स्ट्रेट लाइन और दूसरे का भी ऐसे स्ट्रेट लाइन, दोनों एक दूसरे को ओवरलैप कर जाता है तो उसी को हम कोइंसिडेंट बोलना बोलते हैं। तो मान लेते हैं कि पहला का हम ग्राफ बनाए एल वन इस पर आ गया और जो दूसरा लीनियर इक्वेशन है उसका भी ग्राफ बनाया और इसी पे आ गया तो उसको हम एल टू बोल दिए। तो देख रहे हैं कि पहला जो लीनियर इक्वेशन है उसका ग्राफ एल वन और दूसरे का भी लीनियर इक्वेशन का ग्राफ एल टू, दोनों एक दूसरे को क्या किया, ओवरलैप कर गया, यानी यहाँ पे क्या बोलेंगे तो कोइंसाइड कर गया। तो इस केस में एल वन और एल टू के बीच में अगर कॉमन पॉइंट के बारे में बात किया जाए तो देखिए यहाँ भी कॉमन है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी बहुत सारा पॉइंट है, यानी एल वन और एल टू के बीच में infinite number of common points है। तो यहाँ पे ग्राफ बोलेंगे कि कैसा ग्राफ है, तो कोइंसाइड कर रहा है, क्या कर रहा है, तो कोइंसाइड कर रहा है। तो कोइंसाइड कर रहा है तो number of, number of common point तो आपका इनफाइनाइट हो गया। तो इस केस में अगर आपसे बोला जाता है कि सॉल्यूशन के बारे में तो क्या लिखेंगे, तो लिखेंगे इन्फिनिटली मेनी सॉल्यूशंस, यानी इस केस में सॉल्यूशन जो है आपका इनफाइनाइट होगा, यानी काफ़ी सारा सॉल्यूशन होगा जिसको हम काउंट नहीं कर सकते हैं। तो देखिए अगर हम कंसिस्टेंट एंड इनकंसिस्टेंट के बारे में बात करते हैं तो कंसिस्टेंट में आपका एटलीस्ट वन सॉल्यूशन होता है, तो कम से कम एक सॉल्यूशन है तब तो कंसिस्टेंट होगा ही, और एक से ज़्यादा सॉल्यूशन है तभी तो होगा, क्योंकि उसको कम से कम एक चाहिए, एक से ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। यानी यहाँ भी क्या होगा, तो ये आपका कंसिस्टेंट होगा। तो देख लिए कि अगर कोई दो लीनियर इक्वेशन है टू वेरिएबल में, तो पहला पॉसिबिलिटी कि एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर सकता है, दूसरा पॉसिबिलिटी कि एक दूसरे को कोइंसाइड कर सकता है। अब तीसरा पॉसिबिलिटी देखिए, देखिए आपको पता होगा पहले से भी कि अगर कोई दो आ, मतलब स्ट्रेट लाइन है, ठीक है, दो स्ट्रेट लाइन है, अगर एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर जाए तब तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर एक दूसरे को कोइंसाइड कर जाए तब भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर इंटरसेक्ट भी ना करे, कोइंसाइड भी ना करे, तो उस केस में कंफर्म है कि दोनों जो है एक दूसरे के पैरेलल होगा। तो तीसरा पॉसिबिलिटी आपका वही होगा, यानी केस थर्ड में लिखेंगे, केस थर्ड में when L1 and L2, L1 and L2 are parallel, parallel, ठीक है। तो देखिए इस केस में क्या होगा, यहाँ से x, x dash, y, y dash, यहाँ पे आपका ओरिजिन हो गया, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि पहले इक्वेशन का ही ग्राफ हो गया एल वन का हो गया, दूसरे का ग्राफ बनाया ये भी यहाँ पे आ गया L2 का। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि दोनों एक दूसरे के क्या हो गया, तो पैरेलल हो गया। आपको पता होगा कि अगर किसी प्लेन में कोई भी दो अगर हम स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं, कोई भी दो स्ट्रेट लाइन ले लेते हैं तो टोटल पॉसिबिलिटी जो है आपका थ्री ही होता है। जैसे पहला पॉसिबिलिटी कि दोनों एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर सकता है, दूसरा पॉसिबिलिटी कि दोनों एक दूसरे को कोइंसाइड कर जाएगा यानी कि टोटली ओवरलैप कर जाएगा, और तीसरा पॉसिबिलिटी दोनों एक दूसरे के पैरेलल होगा। इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी पॉसिबल नहीं है। तो देख रहे हैं कि यहाँ पे L1 और L2 के बीच में अगर कॉमन पॉइंट के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पे कोई कॉमन पॉइंट नहीं है। तो जब तक कोई कॉमन पॉइंट नहीं मिलेगा तब तक हमको कोई सोल्यूशन नहीं मिलेगा। यानी यहाँ पे जैसे मान लेते हैं कि L1 पे बहुत सारा पॉइंट है, कोई दिक्कत नहीं है, L2 पे भी बहुत सारा पॉइंट है, लेकिन L1 का जो पॉइंट होगा ये L2 को सेटिस्फाई नहीं करेगा, L2 का जो पॉइंट होगा ये L1 को सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा। यानी दोनों के बीच में जब तक हमको कॉमन कुछ नहीं मिलेगा तब तक दोनों इक्वेशन को एक साथ सेटिस्फाई नहीं कर पाएगा, और जब तक दोनों को एक साथ सेटिस्फाई नहीं करेगा तब तक जो आपका सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन है उसका सॉल्यूशन नहीं मिल पाएगा। तो इस केस में हम क्या बोलेंगे, इस केस में हम बोलेंगे नो सॉल्यूशन, यानी यहाँ पे हमको कोई सॉल्यूशन मिलने वाला नहीं है। ठीक है, यानी यहाँ जो सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन इससे हमको कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। और जब कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा तो उसको हम क्या बोलते हैं, तो इनकंसिस्टेंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, तो इनकंसिस्टेंट बोलते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे टोटल पॉसिबिलिटी आपके पास थ्री हुआ। अगर आपको दे दिया जाता है a system of linear equation और बोला जाता है कि ग्राफिकली उसको सॉल्व कीजिए, तो उस केस में आपको देखना है कि अगर दोनों इंटरसेक्टिंग आ गया, दोनों इंटरसेक्टिंग आ गया तो जहाँ भी इंटरसेक्ट करेगा उस जगह का कोऑर्डिनेट देख लेना है, वहीं उस लीनियर इक्वेशन का यानी उस सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का सोल्यूशन होगा। अगर दोनों का ग्राफ बनाते हैं और ग्राफ बनाने के बाद तो ग्राफ कैसे बनाते हैं आपको पता है, इसके जस्ट पहले वाले वीडियो में हम बताए हुए हैं कि linear equation in two variable का ग्राफ कैसे बनाते हैं। आप उस वीडियो को देखें तो ठीक है, नहीं देखें तो जा करके फिर से देख लेंगे, तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। दोनों इक्वेशन का सेपरेटली सेपरेटली आपको ग्राफ ड्रॉ कर लेना है ग्राफ पेपर पे, और ड्रॉ करने के बाद इंटरसेक्टिंग लाइन आ रहा है तो जहाँ इंटरसेक्ट करेगा वहाँ से आपको यूनिक सोल्यूशन मिल जाएगा, यानी कंसिस्टेंट। ठीक है, अगर दोनों एक दूसरे को कोइंसाइड कर गया तो उस केस में क्या लिखेंगे कि इनफाइनाइट सोल्यूशन होगा, यानी कि कंसिस्टेंट होगा। अगर दोनों एक दूसरे के ग्राफ पैरेलल आ जाता है तो उस केस में क्या लिखेंगे, तो नो सॉल्यूशन लिखेंगे। तो Graphical Method से हम सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन का कैसे सॉल्यूशन निकालते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए कभी-कभी इसमें ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि ट्रायंगल वगैरह फॉर्म हो जाता है और उसके बाद बोलता है कि उस ट्रायंगल का एरिया निकालिए। जैसे मान लेते हैं कि पहला आपका लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल है A one x plus B one y plus C one equal to zero, और दूसरा जो है A two x plus B two y plus C two equal to zero. ठीक है, इन दोनों से हम ग्राफ को प्रिपेयर कर रहे हैं और प्रिपेयर करने पे प्रिपेयर करने पे बोलता है क्या क्वेश्चन में कि पहला जो लाइन है यानी जो पहला ग्राफ है, दूसरा ग्राफ है और एक्स एक्सिस, उससे जो एरिया इनक्लोज्ड हो रहा है उसका ट्रायंगल बताना है, ट्रायंगल जो बन रहा है उसका एरिया बताना है। तो मान लेते हैं कि जो पहला है इसका ग्राफ एल वन और इसको एल टू मान लेते हैं। मान लेते हैं कि ऐसा आप बना दिए, ये आपका एल वन का हो गया, किसका हो गया, एल वन का।
और मान लेते हैं ऐसा आ गया, ये किसका हो गया, एल टू का हो गया, और ये आपका क्या हो गया, तो एक्स एक्सिस हो गया। देखिए ध्यान से, ये आपका एल वन का ग्राफ हो गया, ये आपका एल टू का हो गया, ये आपका एक्स एक्सिस हो गया। तो देख रहे हैं कि यहाँ से क्या बन रहा, तो यहाँ से एक ट्रेंगल बन रहा। तो एक वर्टेक्स यहाँ है, इसको ए मान लेते हैं, इसको बी मान लेते हैं, इसको सी मान लेते हैं। तो इस टाइप से क्वेश्चन दे देता है और बोलता है कि जो ट्रेंगल बना उसको तीनों वर्टेक्स लिखिए। तो आप ग्राफ पेपर पे इस काम को करेंगे तो वहाँ से आप देख लीजिए कि ए का क्या कोऑर्डिनेट हो रहा है, बी का क्या हो रहा है, सी का क्या हो रहा है, वहाँ से आप इसका वर्टेक्स लिख सकते हैं। कभी कभी बोलता है कि जो ट्रेंगल बना इस ट्रेंगल का एरिया निकालिए। तो एरिया निकालने के लिए आपको पता है फॉर्मूला कि one by two base into height. तो बेस आप देख लीजिए यहाँ पे बेस यूनिट में काउंट कर लीजिए, जैसे one unit, two unit, three unit, four unit, ऐसे बेस काउंट कर लेना। फिर इसके बाद जहाँ पे वर्टेक्स है वहाँ से एकदम परपेंडिकुलर आना है और इसका हाइट जो है उसको क्या कर लेना है, तो काउंट कर लेना है यूनिट में। और उसके बाद one by two base into height की जगह पे जैसे मान लेते हैं कि बी सी के वैल्यू, बी सी के वैल्यू थोड़ा देर के लिए मान लेते हैं कि सिक्स यूनिट आ रहा है, कितना आ रहा है, सिक्स यूनिट आ रहा है। और मान लेते हैं यहाँ से जो परपेंडिकुलर है इसका वैल्यू थ्री यूनिट आ रहा है। तो उस केस में अगर इस ट्रायंगल का एरिया निकालना है, यानी area of triangle A B C निकालना है, तो फॉर्मूला आपका हो जाएगा one by two base into height. तो बेस आपका बी सी है और हाइट आपका ए डी है, तो one by two B C आपका सिक्स है और ए डी आपका थ्री है, इसे कटेगा थ्री, थ्री थ्री जो नाइन स्क्वायर यूनिट्स, यही आपका क्या हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा। ठीक है, कभी कभी होता है कि डायरेक्टली अगर आप बेस को काउंट नहीं कर पा रहे हैं, हाइट हाइट को भी काउंट नहीं कर पा रहे हैं, तो उस केस में ए बी सी तीनों का तो वर्टेक्स तो दिख रहा है, और तीनों का जब वर्टेक्स दिख रहा है तो पहले का vertex x one y one, दूसरे का एक्स टू वाई टू, तीसरे का एक्स थ्री वाई थ्री। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जो आपको एरिया ऑफ ट्रायंगल के लिए फॉर्मूला पढ़ना है उसका यूज करके भी आप इसके एरिया को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में जो पढ़ना है आप जा करके वहाँ से मेरे चैनल में उस वीडियो को देख सकते हैं। तो फिलहाल इसमें लगभग उसका ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ता है, मैक्सिमम क्वेश्चन आपको मिलेगा जिसमें कि बेस और हाइट को आप आराम से काउंट कर सकते हैं। कभी कभी होता है क्या कि इस टाइप से आ जाता है क्वेश्चन कि जो पहला लाइन है, दूसरा लाइन और जो वाई एक्सिस है उससे जो एरिया इनक्लोज हो रहा है ट्रायंगल का, उसका एरिया क्या होगा। जैसे मान लेते हैं ग्राफ आपका ऐसे बन गया, ये एल वन का बन गया, ठीक है, ये आपका क्या बन गया, तो एल टू का बन गया, और ये आपका क्या हो गया, तो वाई एक्सिस हो गया। देखिए ये एल वन हो गया, एल टू हो गया, वाई एक्सिस हो गया। तो यहाँ पे एक वर्टेक्स मिला पी क्यू आर, तो ये आपका ट्रायंगल बन गया पी क्यू आर, बोल देगा इसका एरिया निकालिए। तो आप मान लीजिए कि बेस है, तो जब ये बेस है तो इसका अपोजिट वर्टेक्स से जो यहाँ पे आएगा परपेंडिकुलर, इसका हाइट हो जाएगा। तो बेस और हाइट को आप यूनिट में काउंट कर लीजिए और उसके बाद area of triangle one by two base into height उस पर डाल दीजिए, मिल जाएगा। नहीं मिलता है तो तीनों पॉइंट का जो वर्टेक्स है उससे भी ट्रायंगल के एरिया को निकाला जा सकता है, जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ना है कि अगर ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स जो है अगर कोऑर्डिनेट फॉर्म में दिया हुआ, ठीक है, तो उस केस में नहीं कार्टेशियन फॉर्म में दिया हुआ, तो उस केस में ट्रायंगल का एरिया हम कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो ज़्यादातर आपको मिल जाएगा जिसमें आप बेस और हाइट को काउंट करके यूनिट में और उसका एरिया आप लिख सकते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग देखे हैं कि किसी सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशन यानी Simultaneous Linear इक्वेशंस का Graphical Method के तहत हम कैसे सॉल्यूशन निकालते हैं। नेक्स्ट वीडियो में और भी मेथड है, उसको हम लोग वन बाई वन करके देखेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो को देखने के बाद Graphical Method अच्छा से समझ में आ गया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें, कमेंट करें, पॉसिबल हो तो शेयर भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.